Everyone welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Food Science and Processing का पार्ट सेकंड। पार्ट वन मैंने कल अपलोड किया है, I hope आपने वो देखा हो मेरी चैनल पे। जिसने अभी तक नहीं देखा तो आपको मेरी प्लेलिस्ट पे वो मिल जाएगा, LECTURE 42। ठीक है, आज हम उसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। एंड जो इस चैनल को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए पहले मैं बता दूं, मैं Jkssb के कोर्सेज लेके आती हूँ आपके स्पेशलाइजेशन का। स्पेशलाइजेशन पार्ट जो है बस दो तीन दिन की बात है, ये हमारा कवर हो जाएगा। प्लस इस पर मैं जीके भी करवा रही हूँ with special reference to J and K, जिसमें करंटली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट चल रहा है। ठीक है, या अगर आप यूपीएससी और स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं एंड आपका सोशियोलॉजी ऑप्शनल है तो भी ये चैनल आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी, क्योंकि इस पर मैं नितिन सांगवान सर की एसेंशियल सोशियोलॉजी की जो बुक है उसके वीडियोस प्रोवाइड करती हूँ। तो पेपर ए हमारा उस ऑप्शनल का कंप्लीट हो गया है, सोशियोलॉजी ऑप्शनल का, एंड उसमें करंटली आपके पेपर बी का जो है फिफ्टी परसेंट वो भी ओवर हो गया है। ठीक है, तो अगर आप इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एंड अगर आप Jkssb की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी इसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे में जाके आपके जो एन टी एग्जाम्स हैं बाकी सारे एग्जाम्स आएंगे, जैसे ही उनके सिलेबस रिलीज होते हैं तो मैं आपके उसके भी वीडियोस लेके आऊँगी आपके लिए। ठीक है, तो do like share and subscribe to this channel. तो स्टार्ट करते हैं without wasting much time. Food science and processing हमारा हो गया। ठीक है, हमने इस मैंने आपको इंट्रोडक्शन वगैरह इसका सारा दे दिया ना, I hope आपको क्लियर हो गया हो। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं चाहती थी आपको मैं बताऊं, जहां से हो सकता है आपके क्वेश्चंस बन सके, तो वो हमें नहीं छोड़ने चाहिए, इस वजह से मैंने इसका पार्ट टू भी जो है वो लेके आई हूँ। The following methods are applied for the proper processing of food. ठीक है, तो कौन कौन से मेथड्स हैं, एक तो जो हमने कल सारे डिस्कस किए, प्लस कुछ और टेक्निकल टर्म्स हैं जो हमने अभी तक डिस्कस नहीं की थी लास्ट वीडियो में, वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। जैसे ये पीलिंग, चॉपिंग, मिंसिंग, इसमें कुछ टेक्निकल नहीं है, जो ये इनका लिटरल इंग्लिश मीनिंग है वही इनका FOOD PROCESSING में भी मीनिंग होगा। FOOD PROCESSING में आपको ये याद रखना है, पहले सबसे पहले होता क्या है, जिसमें आप रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करते हो किसी एक फिनिश्ड प्रोडक्ट में, फिनिश्ड फूड प्रोडक्ट में या सेमी फिनिश्ड में। सेमी फिनिश्ड मैंने आपको डो की एग्जांपल दी थी, वो एक सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट है। या रॉ हो गया, जैसे आप ऑरेंज आपके पास है उससे आप ऑरेंज जूस बना रहे हो, ठीक है, तो वो एक फिनिश्ड प्रोडक्ट है। तो बाकी आ, सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली हैं। फर्मेंटेशन हो गया है, कुकिंग, मिक्सिंग, प्रूफिंग हमें करना है, पास्चराइजेशन, पैकिंग, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई हैं। अब हमारा क्या रहता है यहाँ पे, लिक्विफिकेशन, जो हमने डिस्कस नहीं किया है। लिक्विफिकेशन, लिक्विफैक्शन क्या होता है, आपको नाम से ही लग रहा होगा, किसी चीज को हम क्या करते हैं, लिक्विड बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ऑरेंजेस हैं, हमें ऑरेंज जूस चाहिए।
That is your liquefaction, ठीक है। हम क्या करते हैं, चीज़ को हम उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं और ऐसे कन्वर्ट करना है जिस न्यूट्रिएंट्स वगैरह उसमें है वो प्रिजर्व्ड रहें, फाइन। एंड ऑरेंजेस आप ज़्यादा टाइम तक स्टोर नहीं कर पाओगे, लेकिन जब आप उसका ऑरेंज जूस बनाओगे तो उसमें ऐसी चीज़ें जाएँगी कि वो एक तो न्यूट्रिएंट्स उसके प्रिजर्व्ड रहें, प्लस उसकी शेल्फ लाइफ भी इंक्रीज हो जाए, माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ जो है वो उस पर ना हो, माइक्रोबियल ग्रोथ उस पर ना हो, एंड आप काफ़ी टाइम तक फ्रेश जूस जो है वो एंजॉय कर पाओ। That is your liquefaction. Fermentation हमने कल किया। एमल्सिफिकेशन देखो क्या होता है। एमल्सिफिकेशन दरअसल एमल्सिफायर्स होते हैं, वो आपके एमल्सिफायर, एमल्सिफायर्स वो आपके बाइंडिंग एजेंट्स होते हैं, बाइंडिंग एजेंट्स, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपको आइसक्रीम खानी है, ठीक है, तो आइसक्रीम के क्या क्या कंपोनेंट्स होंगे, आपको उसके लिए फैट चाहिए, शुगर चाहिए, वाटर चाहिए, फाइन। अगर आप इन चीज़ों को खुद से मिलाना शुरू करो, क्या आपको आइसक्रीम फॉर्म में मिलेगी? आइसक्रीम का एक टेक्सचर होता है, एक क्रीमी टेक्सचर होता है, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, बाइंडिंग एजेंट जैसे एमल्सिफायर है वो मिलाना पड़ता है। आपने मिलाया एमल्सिफायर उसमें, तो जब फॉर एग्जाम्पल क्या जाएगा इसमें, एग योक, वो एक नेचुरल एमल्सिफायर है, ठीक है। इसमें हम नेचुरल भी ऐड करते हैं या आर्टिफिशियल उनको स्टेबलाइजर्स बोलते हैं, वो भी ऐड कर सकते हैं एज एन एमल्सिफायर। तो आपने उसमें एग योक डाला, उसके बाद जब आप मिक्स करते जाओ करते जाओ करते जाओ तो वो एक क्रीमी टेक्सचर बनेगा जो आइसक्रीम के फॉर्म में आपको मिलेगा। आपको सिंपली शुगर, फैट एंड जो वाटर है वो आपको मिक्स करके दे दें तो क्या आप उसको आइसक्रीम मानोगे? आपको आइसक्रीम का एक वैसा टेक्सचर होना चाहिए, with the help of emulsifier हम वो टेक्सचर अचीव करते हैं। या आप देखो अगर आपको ऑयल वाटर को मिक्स करना है तो ये चीज़ें आपस में मिक्स नहीं हो जाएँगी ना, इमिसिबल लिक्विड्स इनको बोलते हैं। अब कोई चीज़ होनी चाहिए, अगर आपको कोई प्रोडक्ट बनाना है जिसमें आपको ऑयल की भी ज़रूरत है, वाटर की भी ज़रूरत है, आप इनको कितना भी मिक्स करो, ये वो फाइनल उनका वो जो टेक्सचर है वो अचीव नहीं होगा। तो उसके लिए उन इमिसिबल लिक्विड्स के लिए हम एक बाइंडिंग एजेंट डालते हैं जिसको हम एमल्सिफायर्स बोलते हैं। जैसे आपका एग योक, वो भी एक एमल्सिफायर एक्ट करता है, और बहुत सारे एमल्सिफायर्स जो हैं वो अवेलेबल है, उसमें आपके केमिकल्स भी सिंथेटिक भी होते हैं और आपके नेचुरल एमल्सिफायर्स भी हैं, ठीक है। तो ये आपका एमल्सिफिकेशन हो गया। गैसिफिकेशन क्या होता है? गैसिफिकेशन थोड़ा मैंने आपको बोला कल, जैसे मैंने आपको बोला डो बनाने के टाइम हम क्या करते हैं, यीस्ट यूज करते हैं। यीस्ट यूज किया तो वो यीस्ट क्या करता है, जो उस आटे में नेचुरल शुगर है उसको कंज्यूम करता है एंड then gas release करता है। वो कौन सा गैस रिलीज करता है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो उससे क्या हो जाता है, वो थोड़ा जो उसका टेक्सचर है वो राइज करते हैं। हमने कहा, कहा था आपको कल, जैसे आप बर्गर खाते हो या बंद खाते हो तो उससे क्या हो जाता है, वो जो गैस बबल्स रिलीज करता है यीस्ट, उससे वो राइज हो जाता है आपका डो, ठीक है। तो वो उस फॉर्म में बनता है जिस फॉर्म में आप खा सको। या यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड सॉफ्ट ड्रिंक्स में भी मैंने कहा उसमें डिजोल्व कार्बन डाइऑक्साइड होता है, फाइन। और एक बेस्ट एग्जाम्पल इसकी, एक चिप्स का पैकेट ले लो। जब भी आप चिप्स का पैकेट खोलते हो आपको एक स्मेल सी उसमें फील होगी, वो किसकी स्मेल होती है दरअसल वहाँ पे, वो नाइट्रोजन गैस की होती है।
तो हम चिप्स के पैकेट में क्या किया जाता है, जो ऑक्सीजन होता है उस पैकेट में होगा, जब उस पैकेट को सील करोगे, उस ऑक्सीजन को बहुत कम करते हैं और वहाँ पे नाइट्रोजन ऐड किया जाता है। नाइट्रोजन एक इनर्ट गैस है, that means ये रिएक्टिव नहीं है। तो जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा वहाँ पे, ये उसे रिएक्ट नहीं करेगा, ये आपके चिप्स को क्या करता है, ये फ्रेश रखता है उनको, ठीक है। तो अगर ये नाइट्रोजन गैस नहीं होगा और वहाँ पे सिर्फ ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा उस चिप्स के पैकेट में, तो क्या होगा, आपका जो आ, ये है चिप्स की एक तो माइक्रोबियल ग्रोथ हो जाएगी एंड वो फ्रेश नहीं रहेंगे। आप चिप्स का पैकेट खोलो चाहे कितना भी पुराना हो, अभी तक अभी आपने यूज़ अगर नहीं किया हो, वो नहीं खोला होगा, तो आपको क्रिस्पीनेस और क्रंचीनेस जो है चिप्स की वो वैसे ही देखने को मिलती है, वो वैसे ही क्रंची होता है चिप्स का पैकेट चाहे कितना भी पुराना शॉप में पड़ा हुआ हो, ठीक है। वो इसी नाइट्रोजन गैस की वजह से होता है, क्योंकि हम ऑक्सीजन उससे काफ़ी हद तक निकाल लेते हैं पैकेट से और उसमें नाइट्रोजन डालते हैं, जिससे आपका जो होता है ऑक्सीडेशन नहीं होती है, वो ऑक्सीडाइज नहीं करते हैं चिप्स, उन पर बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होती है एंड आपका जो क्रंचीनेस होती है उसमें वो मेंटेन रहती है, ठीक है। तो वो आपका गैसिफिकेशन होता है। प्रूफिंग होता है, जो मैंने आपको ये डो की एग्जांपल दी जहाँ पे हम यीस्ट यूज़ करते हैं, तो या तो आप डो बना के उसको कहीं हॉट ह्यूमिड क्लाइमेट में रखो, उस पर यीस्ट एक्ट करे, या तो प्रूफिंग बॉक्सेस आते हैं उसमें डाल दो। तो ये सारा जो प्रोसीजर होता है ये पार्ट ऑफ आपके फूड प्रोसेसिंग में आता है, उस पार्ट को हम प्रूफिंग ही बोलते हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। आपने सुना होगा जब हम केक वगैरह बेक करते हैं हमें बेकिंग पाउडर की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अगर हमें उसमें क्या डिफरेंस है बेकिंग पाउडर और यीस्ट में, काम दोनों यही कर रहे हैं ना, उसको राइज करवा रहे हैं, थोड़ा आपके स्ट्रक्चर को फुला देते हैं। तो बेकिंग पाउडर जो होता है वो इंस्टेंट राइज प्रोवाइड प्रोवाइड करता है आपको और वो केमिकल होता है। यीस्ट एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो ये स्लोली काम करेगा और नेचुरल है। तो आपको कितनी जल्दी चाहिए कि आपका डो जो है वो राइज करे, थोड़ा बहुत टेक्सचर और टेस्ट में कुछ कुछ डिफरेंस हो, तो उसके बेसिस पे या तो आप बेकिंग पाउडर यूज़ करोगे जो एक केमिकल है, या तो आप यीस्ट यूज़ करोगे, ठीक है। पास्चराइजेशन, पैकिंग, स्प्रे ड्राइंग। देखो स्प्रे ड्राइंग क्या होता है, आपको मैं पहले ये क्लियर कर देती हूँ, मुझे ये चीज़ यहाँ पे बहुत इरिटेट कर रही है, वेट एक मिनट, आप ऐसे ही रहो। इसीलिए मैं बोलती हूँ सिर्फ आप पीपीटीज देखोगे तो उनसे आपका काम नहीं होगा, आ, मतलब सिर्फ आप मेरे बाद में पीडीएफ देखोगे उनसे काम नहीं होगा, आपको क्या करना होगा साथ साथ मेरे वीडियोस भी देखने होंगे एंड ये चीज़ें रिवाइज भी करनी होंगी, ठीक है। एंड आपने अगर बेटर रहेगा अगर आप अपने नोट्स बनाओगे, ठीक है, क्योंकि काफ़ी चीज़ें मैं एग्जाम्पल्स वगैरह आपको देती हूँ जो मैंने पीडीएफ में मेंशन नहीं किए होते हैं, वो जब पढ़ाते पढ़ाते वो एग्जाम्पल्स दिमाग में आ जाती हैं। अब सारी चीज़ें इंसान पीडीएफ में इंक्लूड नहीं कर सकता है। जैसे स्प्रे ड्राइंग हुआ, स्प्रे ड्राइंग में हम क्या करते हैं, कोई भी हमारे पास लिक्विड फॉर्म में होगा उसको हम क्या करेंगे, पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। हमारे पास फूड प्रोडक्ट्स होते हैं जो पाउडर फॉर्म में होते हैं, वो क्या हुआ आपका कॉफ़ी, टी, मिल्क पाउडर, तो वो आपको पाउडर फॉर्म में चाहिए, आपको मिल्क से मिल्क पाउडर बनाना है, ठीक है। तो उसको हम स्प्रे ड्राइंग मेथड से करते हैं। स्प्रे ड्राइंग में बेसिकली क्या होता है, जो भी आपका लिक्विड होता है उनको आप ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट कर देते हो, फिर उन ड्रॉपलेट्स को आप इंस्टेंट हीट करते हो। इंस्टेंट हीट वो थ्रू हॉट चैम्बर्स या कुछ ऐसा मशीन होगी, वहाँ से आप निकालोगे जिस जहाँ से उनको स्टीम मिलेगी बहुत सारी, और वैसे करके उनको एक पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हो। और आपका कॉफ़ी, टी, मिल्क पाउडर वगैरह वो सारे स्प्रे ड्राइंग से तैयार होते हैं, ठीक है। फिर आगे आपका होमोजेनाइजेशन जो हमने नहीं पढ़ा, ये दरअसल मिल्क प्रोडक्ट्स के लिए ही यूज होता है, डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए होमोजेनाइजेशन। इसमें क्या होता है, देखो आपका जो मिल्क है ना, मिल्क है, ठीक है, अगर आप पैकेट वाला पियो अमूल वगैरह, तो आपको थोड़ा वो थिकनेस और एक कंसिस्टेंसी लगेगी मिल्क में, ठीक है, जो आपको डायरेक्टली काउ मिल्क में नहीं लगेगी। उसमें क्या होता है, उनकी होमोजेनाइजेशन हुई होती है। होमोजेनाइजेशन में क्या हुआ, मिल्क में कुछ फैट ये होगा, फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं, ठीक है, उन फैट को क्या कर देते हैं होमोजेनाइजेशन में, उस मिल्क को क्या करेंगे पहले उसको एक हाई प्रेशर मशीन से निकाल देते हैं। एक हाई प्रेशर मशीन है, ठीक है, जो इस मिल्क पे प्रेशर एक्सर्ट करेगी। यहाँ से आपने मिल्क डाला इसमें, ये दूध हो गया, तो ये क्या करता है, जो ये फैट ग्लोब्यूल्स का साइज है उसको श्रिंक कर देता है, ठीक है। तो जहाँ पे पहले आपका इतना सारा मिल्क था, अब वो इतना सारा रह गया, उसके जो फैट ग्लोब्यूल्स हैं वो श्रिंक हो गए, तो उससे आप एक अच्छा थिकनेस, एक अच्छी कंसिस्टेंसी जो है वो अचीव कर सकते हो। तो यूजुअली जो मिल्क की सारी Processing है उसमें आपके पास्चराइजेशन भी होता है जो हमने कल पढ़ा, एंड आपका होमोजेनाइजेशन भी होता है। इससे आप शेल्फ लाइफ भी इंक्रीज कर सकते हो, उसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है, टेक्सचर भी अच्छा हो जाता है, ठीक है। तो ये सारे जो पार्ट्स हैं ये भी आप spray drying, homogenization, emulsification, liquefaction, ठीक है, गैसिफिकेशन, ये सारी चीज़ें भी आप देख लेना एक बारी। तो आगे चलते हैं। अब हमारे कुछ इंडियन Processing, Food Processing में हम स्पाइसेस यूज़ करते हैं। जब यहाँ पे Processing टेक्नोलॉजी उतनी डेवलप नहीं थी इंडिया में, पुराने ज़माने में लोग क्या करते थे, स्पाइसेस को यूज़ करते थे। तो क्या क्या स्पाइसेस हैं वो भी हम देख लेते हैं। एक हमारा टर्मरिक हो गया, आपका हल्दी, उसके अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ हैं जो इनहिबिट करता है growth of bacteria and fungi in food और उसका एक्सटेंड करता है उसकी शेल्फ लाइफ। तो हल्दी में काफ़ी ज़्यादा एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एंड इनफैक्ट पुराने ज़माने में जब आपका मेडिकल साइंस भी ज़्यादा ये नहीं हुआ था, उतना डेवलप डेवलप उतना डेवलप के स्टार्ट भी नहीं हुआ था जब, तो लोग हल्दी ही यूज़ करते थे बड़ी बड़ी ज़ख्मों को हील करने के लिए। आज भी अगर देखो आप कहीं अगर आपको कट लग जाए किचन में काम करते हुए, तो आप जल्दी उस पर थोड़ा पहले पानी से अगर धो, उसके बाद ड्राई करके जल्दी उस पर हल्दी डाल दो, या अगर धोगे भी नहीं पानी से ज़ख्म को, सीधे उस पर हल्दी डाल लो एंड थोड़ा सा प्रेशर एक्सर्ट करो दूसरी फिंगर से, आप देखो कुछ टाइम के बाद आपका जो ज़ख्म है वो हील हुआ होगा। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है ये इन चीज़ों के लिए। या अगर आप हल्दी दूध में डाल के पीते हो, इसीलिए बोलते हैं हल्दी का दूध पीना चाहिए, तो वो आपकी बोन्स वगैरह के लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है। तो काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टीज़ है इस स्पाइस में। क्यूमिन जीरा ये एक नेचुरल प्रिजर्वेटिव की तरह काम करता है, ये भी प्रिवेंट करता है स्पॉइलेज को एंड इंक्रीज करता है shelf life of the food products. तो ये यूजुअली हम इंडियन क्यूजीन में डालते हैं, यहाँ के खानों में उनको वार्म और अर्थी फ्लेवर देने के लिए। कोरिएंडर धनिया ये ऐड किया जाता है साइट्रसी और स्लाइटली स्वीट फ्लेवर फ्लेवर देने के लिए डिशेस को। इसके अंदर भी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं, मतलब ये डिले करता है oxidation of fats oils in food. तो जल्दी जो है वो ऑक्सीडाइज नहीं करेंगे fat and oil, that means वो जो आपका फूड है वो ज़्यादा टाइम तक फ्रेश रहेगा। सिनेमन दालचीनी, इसके अंदर भी आपको एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज मिलेंगी जो रोकता है इनहिबिट करना, मतलब स्टॉप करता है growth of spoilage causing micro organisms and thus increase करता है उनकी शेल्फ लाइफ। क्लोव्स लौंग, ये वो लौंग I am sure आपने यूज़ किया होगा, तो इसको पंजेंट सा फ्लेवर होता है एंड अरोमा स्ट्रॉन्ग एक फ्लेवर होता है इसका लौंग का काफ़ी, तो इसमें भी आपको एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज देखने को मिलेंगी, ठीक है। एंड अगर किसी को टूथ एक हो रहा होता है वहाँ पे भी लौंग जो है, लौंग क्लोव ऑयल आप यूज़ कर सकते हो, डायरेक्टली लौंग का थोड़ा सा पेस्ट बना के उस टूथ के इर्द गिर्द लगा सकते हो, क्योंकि उसके लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है। फिर हुआ आपका ब्लैक पेपर, काली मिर्ची, ये ऐड करता है heat and flavour to the dishes and इसमें कुछ कंपाउंड्स होते हैं जैसे आपका पाइपरीन जो इनहिबिट करता है growth of bacteria and fungi in food और इंक्रीज करता है उनकी शेल्फ लाइफ। फिर ये मस्टर्ड सीड्स, राई के दाने, इनमें भी एक पंजेंट फ्लेवर एंड अरोमा आपको देखने को मिलेगा। इनमें एंटी माइक्रोबियल कंपाउंड्स होते हैं जैसे आपका एलाइल आइसोथायोसाइनेट जो इनहिबिट करता है growth of bacteria and fungi in food and ये भी एक्ट करता है नेचुरल प्रिजर्वेटिव। तो फेनुग्रीक मेथी, इनमें कंपाउंड होते हैं जैसे गैलेक्टोमैनन, ये आप कंपाउंड थोड़े याद रख लेना क्योंकि इंडियन स्पाइसेस हैं तो ये भी आपको पता होने चाहिए, जिनमें antioxidant and anti microbial properties होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या कर रही हैं आपके फूड का साथ साथ, एक तो एंटी माइक्रोबियल है, उनको डिस्ट्रॉय नहीं करने देंगी, तो उससे क्या हो जाएगा, उनकी शेल्फ लाइफ जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। करी लीव्स, ये भी एक तो फ्लेवर अरोमा देता ही है, साथ में एंटी माइक्रोबियल भी है, तो इनहिबिट करेगा growth of bacteria and fungi. ये यूजुअली साउथ में यूज़ करते हैं, साउदर्न स्टेट्स में वो करी लीव्स ऑलमोस्ट अपनी हर डिश में जो है यूज़ करते हैं। तो ये एसोफिटिडा जिसको हींग बोलते हैं, इसका भी एक पंजेंट सा ऑर्डर होता है एंड इसको यूज़ किया जाता है स्मॉल क्वांटिटीज में फ्लेवर के लिए। इसमें भी आपको एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज मिलेंगी, तो ये भी एक नेचुरल जो है प्रिजर्वेटिव आपको मिलता है आपके किचन में, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप देख लोगे, इसमें कंपाउंड्स किस किस के मैंने आपको बोले वो याद रखोगे एंड एटलीस्ट ये स्पाइसेस पता होने चाहिए आपको ये क्या करते हैं। फिर हम कुछ स्कीम्स देखते हैं जो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर की है। हो सकता है स्कीम्स रिलेटेड भी आपको F P I that is your food processing जो है इंडस्ट्री, वहाँ से कोई क्वेश्चन आ जाए। तो इसकी कम ही स्कीम्स हमें देखनी है, पाँच छः बस। National mission on food processing, ठीक है, ये लॉन्च की थी ministry of food processing industries ने, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, 2012 में लॉन्च हुई थी। इसमें इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था? इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था डिसेंट्रलाइज करना इसको, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ जो भी फूड प्रोसेस रिलेटेड स्कीम्स हैं उनको डिसेंट्रलाइज करना।
डिसेंट्रलाइज करना मतलब क्या हुआ? स्कीम्स का कंट्रोल दे देना स्टेट्स और यूटीज को, ताकि वो इंश्योर करेगा कि स्टेट्स और यूटीज जो है प्रॉपरली पार्टिसिपेट कर रही हैं कि नहीं, ये चेक करने के लिए, ठीक है। तो basic objective of NMFP is the decentralisation of the implementation of food processing related schemes for ensuring की substantial participation of state government and UTs, ठीक है। जहाँ पे भी आप सेंट्रलाइज या डिसेंट्रलाइज टर्म देखोगे, सेंट्रलाइज हुआ जहाँ पे सेंटर अपने पास सारा कंट्रोल ले लेती है, that means आपकी जो यूनियन गवर्नमेंट है, ठीक है, दिल्ली यूनियन गवर्नमेंट पार्लियामेंट, उसके पास कंट्रोल जाएगा। एंड जब डिसेंट्रलाइज करते हो मतलब पावर्स ऑफ स्टेट्स और यूटीज में ज़्यादा उनको डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करते हो, तो ये इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था। फाइन। रिगार्डिंग एफडीआई नॉर्म्स, देखो एफडीआई नॉर्म्स में आप ये याद रखना, एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, जो बाहर से इन्वेस्टमेंट्स आती हैं उसके कुछ नॉर्म्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, यहाँ पे कितना टैक्स लगेगा, क्या होगा, कितनी कितना परसेंटेज जो है आप यूटिलाइज कर सकोगे जितना परसेंटेज बाहर से आया है, तो वो सारा इकोनॉमी का पार्ट है, वो आपको नहीं देखना है। आपको इसमें याद रखना है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिलैक्स किया है एफडीआई को Food Processing सेक्टर में और बोला है हंड्रेड परसेंट एफडीआई जो है वो अलाउ होगा इसमें, ठीक। आपको बस याद रखना है हंड्रेड परसेंट एफडीआई जो है वो इसमें अलाउ होगा। The ministry of food processing industry जो है उन्हें अनाउंस की scheme for human resource development, that is जो एचआरडी, ठीक है। तो HRD scheme in the food processing sector वो क्या बोलती है, it is being implemented through state governments under the national mission on food processing. तो यहाँ पे जो national mission on food processing पड़ा, इसी के अंडर वो स्कीम आती है जो किसके लिए लेके आई थी ministry of food processing industries, आपके एचआरडी के लिए, that is human resource development, ठीक है। इस स्कीम के चार कंपोनेंट्स आपको मिलेंगे। एक है creation of infrastructure facilities for degree diploma courses food processing sector में, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम जो इसी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज के रिलेटेड है, Food Processing ट्रेनिंग सेंटर्स जो है वो सेटअप किए जाएंगे और ट्रेनिंग जो होगी वो रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट्स में होगी at the state level and both national level. तो ये चार पॉइंट्स आपको इसमें याद रखने हैं। फिर आगे आपका पीएम किसान संपदा योजना, ये किसके लिए लाया गया था? प्रमोट करने के लिए एंटरप्रेन्योर्स को। That mean entrepreneur कौन होते हैं? आपके जो बिजनेस स्टार्ट कर रहे होते हैं, जो स्टार्टअप्स वगैरह करते हैं, ठीक है। In setting up food processing units closer to agriculture areas, ठीक है। तो किन के लिए लाई गई थी किसान संपदा योजना? किसान से याद रख लेना एग्रीकल्चर, ठीक है। तो ये प्रमोट करेगा एंटरप्रेन्योर्स को सेटअप करने के लिए Food Processing यूनिट्स कहाँ पे? क्लोजर टू एग्रीकल्चर एरियाज में, एग्रीकल्चर एरियाज। तो इसके अंडर क्या क्या किया जाएगा? डेवलप करेंगे cold storage facilities, specialised packaging units होंगे, वेयर हाउसिंग फैसिलिटीज एंड बाकी प्रिजर्वेशन फैसिलिटीज वगैरह भी। तो आप ग्रांट कितना मिलेगा? Thirty five percent of the eligible cost जो है in most states and fifty percent कहाँ पे? North eastern and Himalayan states, इतने पैसे भी मिलेंगे इस स्कीम के अंडर, ठीक है। तो development of agriculture facilities under this scheme वो किस किस को बेनिफिट करेगा, बेनिफिशरीज कौन रहेंगे इसके? आपके इन्वेस्टर्स हो गए, एंटरप्रेन्योर्स हो गए, फार्मर्स हो गए, farmer organisation and agriculture cooperatives, ये सारे जो ये है, ठीक है, ये सारे इंस्टीट्यूट्स जो हैं ये इससे बेनिफिट हो जाएंगे, ये भी इसमें आप याद रखोगे।
आगे देखते हैं creation of mega food parks. तो मेगा फूड पार्क बेसिकली क्या करता है, ये एक इंट्रा एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है आपका जो भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होगा उसको मार्केट के साथ लिंक करके, ताकि जो वेस्टेज वगैरह होती है रास्ते में, वेस्टेज वो सब ना हो, ठीक है। जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल ऑरेंजेस की दी थी, चलो यहाँ पे हम पोटैटोज की एग्जांपल लेते हैं, वो बेस्ट है समझने के लिए। हम चिप्स खाते हैं तो उसमें क्या होता है, आलू, तो आलू कहीं पे उगते हैं, फिर ट्रांसपोर्ट कहीं पे होते हैं, कहीं पहुँचते हैं, एंड फाइनली वो एक फैक्ट्री में जाते हैं जो आपके चिप्स बनाती है, ठीक है। तो रास्ते में कितना सारा वेस्टेज होता है एंड कितना कॉस्ट वगैरह हमें इन सब चीज़ों में जाता है। उन चीज़ों को रिड्यूस करने के लिए क्या किया है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को लिंक किया डायरेक्टली आपके मार्केट के साथ, ठीक है। ये इसका मेन काम है। उसके लिए फॉलो करते हैं क्लस्टर अप्रोच। क्लस्टर अप्रोच में क्या किया, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपके फार्मर ग्रुप हो गए, यहाँ पे आपके सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं कुछ, एंड यहाँ पे आपके इंडिविजुअल फार्मर्स हो गए। तो वो जो अपना प्रोड्यूस है वो डायरेक्टली किसको दे देंगे, यहाँ पे आपके कलेक्शन सेंटर्स सेट हो जाते हैं। कलेक्शन सेंटर्स को दिए, कलेक्शन सेंटर्स क्या करेंगे, उनको ले जाएँगे कहाँ पे, ये सारी चीजें एक ही जगह पे होंगी, ठीक है। प्रोसेसिंग यूनिट्स में, प्रोसेसिंग सेंटर में उनकी प्रोसेसिंग हो जाएगी और बाद में उसको एक सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर पे लिया जाएगा जो आपका मेन प्रोसेसिंग सेंटर होगा, और वहाँ से उसकी रिटेलिंग होगी, वो मार्केट में जाएगा। तो ये सारी चीजें जो है आ, किस लिए की जाती है यूजुअली, ताकि आपका जो वेस्टेज वगैरह है वो नहीं हो जाए। जो ये वाला मॉडल है जो फॉलो करते हैं ऐसे क्लस्टर्स बना के, इसीलिए इसको बोला जाता है क्लस्टर अप्रोच, या इसको हब एंड स्पोक मॉडल भी बोलते हैं। हब एंड स्पोक मॉडल, अगर इस स्लाइड में नहीं मेंशन होगा तो आप ये खुद नोट्स में लिख लेना, ठीक है। तो ये आपका क्या, कौन काम करता है, आपका मेगा फूड पार्क्स। तो इसके लिए financial assistance up to 50 crore जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोवाइड करती है, ठीक है। 2000 आप ईयर चेक कर सकते हो, एक बार नेट पे क्रॉस चेक कर लेना, शायद 2008 में ये स्कीम आई थी। इसमें टेट्रा पैकिंग, टेट्रा पैकिंग आपने सुना होगा, जैसे अमूल के एड्स में बोलते हैं टेट्रा पैक्ड है, उसमें काफ़ी लेयर्स में पैकिंग की जाती है। जैसे उसका जो पेपर बोर्ड होता है वो एक स्पेशल मटेरियल का होगा, फिर कई पैकिंग्स में एल्यूमिनियम फॉइल भी यूज़ होता है, कहीं पे आपको पॉलीएथिलीन जो है वो भी पैकिंग में मिलता है। तो इसको हम टेट्रा पैकिंग बोलते हैं, ठीक है। Food testing laboratories, drying chambers आपके स्पाइसेस या एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के लिए, कोल्ड स्टोरेज, वेयर हाउसिंग जहाँ पे उनको बेचने से पहले स्टोर किया जाता है, पैकेजिंग एंड प्रिंटिंग, ये सारी फैसिलिटीज जो है आपके मेगा फूड पार्क्स में अवेलेबल हैं, ठीक है। Cluster approach, hub and spoke model, क्या क्या फैसिलिटीज हैं एंड लिंक करना एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को टू मार्केट, ये सारी चीजें आप इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट देख लो आपका ऑपरेशन ग्रीन्स, ये आया था बजट 2018-19 में, तो करंट पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये स्कीम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके ministry of food processing industries की स्कीम है, वो लेके आए थे। तो ये किन के लिए लेके आते हैं, स्पेशली जो ऑपरेशन ग्रीन्स है किसके लिए लेके आए थे ये, आपके टोमेटो, अनियन एंड पोटैटो के लिए। टॉप करके याद रख सकते हो आप इसमें। तो ये क्यों लेके आए थे, इंश्योर करने के लिए कि अवेलेबिलिटी।
रहे इन तीन चीज़ों की एंड आपका जो प्राइस है वो भी स्टेबलाइज फॉर्म में रहे, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखोगे मार्केट में ज़्यादा इन्हीं तीन चीज़ों की जो है प्राइस की हमें सुनने को मिलते हैं, प्याज महँगा हो गया, आलू टमाटर महँगा हो गया, ठीक है, ताकि इनकी प्राइस स्टेबिलिटी थोड़ी रहे एंड ये अवेलेबल भी रहे आपको थ्रू आउट। तो इस वजह से गवर्नमेंट ये स्कीम लेके आई थी। उसमें आपको पोस्ट हार्विंग, हार्वेस्टिंग फैसिलिटीज जैसे आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हो गया, उसमें आपको गवर्नमेंट 50% सब्सिडी देगी, ठीक है। तो ऐसी सारी बातें स्कीम में हुई थी। ऑपरेशन ग्रीन किन से रिलेटेड टॉप से ये आपको याद रखना है एंड आपके मिनिस्ट्री ऑफ एफपीआई की स्कीम है। तो ये स्कीम जो हमने यहाँ पे सारी पढ़ी है वो आपकी Food Processing इंडस्ट्रीज की ही लाई हुई स्कीम्स है, ये चीज़ आपको पता है, याद भी रखना। ये formalisation of micro food processing enterprises, ये आपके स्मॉल माइक्रो यूनिट्स हो गए जो Food Processing के काम के साथ रिलेटेड होते हैं। वो छोटे-छोटे काम जैसे chilli drying, spice packaging, pickle and papad making, ठीक है, making engage directly with farmers. तो ये सारे छोटे-छोटे काम इनके लिए भी गवर्नमेंट स्कीम्स लेके आती है। स्मॉल माइक्रो यूनिट्स होते हैं FOOD Food Processing इंडस्ट्री के आपके, इसमें इनका कैसे रोल रिकॉग्नाइज किया जाता है, 35% subsidy can be availed by such units on the project cost. उनके प्रोजेक्ट कॉस्ट पे 35% सब्सिडी उनको दी जाएगी, that is up to your 10 lakh rupees, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखोगे। Production linked incentive scheme for the food processing sector, तो इसमें क्या होगा, जो आपके प्रोडक्शन का काम है, मैन्युफैक्चर का काम है, उसमें आपको क्या मिलेगा, आपको सब्सिडीज मिलेंगी, आपको इंसेंटिव्स मिलेंगे। गवर्नमेंट ने इसके लिए अनाउंस किया 10,900 करोड़ रुपीस, अगर ये अमाउंट याद नहीं भी रखो तो चलेगा। The effort is to take the country's food processing to a next level amid the rising global demand for Indian ready-to-eat foods, organic products, processed fruits, vegetables and marine products. Global demand जो है इन प्रोडक्ट्स की काफी ज्यादा बढ़ने लगी, इस वजह से इनकी मैन्युफैक्चरिंग में जो सारे प्रोडक्ट्स यूज होते हैं, रॉ मटेरियल्स यूज होते हैं, उसके मैन्युफैक्चरिंग में उन रॉ मटेरियल्स की आपको इंसेंटिव्स दिए जाएँगे। The objective of the scheme are to support food manufacturing entities with stipulated minimum sales and that are willing to make minimum stipulated investment for the expansion of the product processing capacity and branding abroad to incentivize the emergence of the strong Indian brands. ठीक है, तो इतना कुछ इसमें खास नहीं है, बस यही है कि आपके जो, अ, फूड मैन्युफैक्चरिंग, आपकी फूड मैन्युफैक्चरिंग एंटिटीज जो है, जो फूड को मैन्युफैक्चर करेंगे ताकि वो फूड एक ग्लोबल लेवल पे राइज कर सके, उसमें आपको क्या प्रोवाइड करेगी गवर्नमेंट, आपको इंसेंटिव्स मिलेंगे, ठीक है। <clears throat> तो उसके लिए गवर्नमेंट ने पहले आउटले कितना रखा, 10,900 करोड़। ये देख लो, स्कीम्स बस इतनी ही है याद रखने वाली। Food Safety and Standards Authority of India, जिसको आपने सुना होगा, F S S A I approved हम बोलते हैं, ये चीज़ जो है ये F S S A I approved है। तो बेसिकली वो F S S A I क्या करता है, वो रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स बताता है for the articles of food, आपके FOOD आइटम्स के लिए रेगुलेट करने के लिए उनकी manufacturing, storage, distribution, sale and import ensure करने के लिए कि availability of safe and wholesome food for the human consumption, कि जो आप खा रहे हो उसकी सेफ्टी, होलसम, एक तो वो इंश्योर करता है, प्लस उसके रेगुलेशन क्या होनी चाहिए उसकी मैन्युफैक्चरिंग में, स्टोरेज में, डिस्ट्रीब्यूशन में, सेल में एंड इंपोर्ट में, उसके लिए कुछ स्टैंडर्ड्स जो है वो बताता है आपको F S S A I, ठीक है। ये याद रख लेना, ये इस्टेब्लिश हुआ था under food safety and standards act 2006। जो F S S A I है ये एक ऑटोनोमस बॉडी है establish under the ministry of health and family welfare, ठीक है। तो अगर आपको जैसे एग्जाम में आ जाए मिनिस्ट्री ऑफ, आपने ये इसमें पढ़ा है एफ पी आई में, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज, वहाँ पे अगर ये आ जाए किसके अंडर एस्टेब्लिश हुआ था, तो वहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाओगे पक्का। तो ये याद रख लेना, ये ministry of health and family welfare, short में इसको ऐसे लिखते हैं, उसके अंडर एस्टेब्लिश हुआ था। Operating by the guidelines set across by the F S S A 2006 में जो गाइडलाइन सेट हुई थी उसी पे ऑपरेट कर रहा है। ये एक रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है जो सेफ गार्ड करती है public health through regulation and supervision of food safety, ठीक है। फिर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लो। जो करंट मिनिस्टर है एफपीआई का वो कौन है, that is your Shri Pashupati Kumar Paras. SSB के पेपर्स में मैंने कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी देखे हैं जहां पे आपको मिनिस्टर का नाम भी पूछा हो। और एक चीज है एफपीओ, ये एफपीओ क्या बताता है आपको, जो FOOD खा रहे हो एफपीओ मार्क अगर उस पर लगा है that means वो हाइजीनिक कंडीशंस में तैयार हुआ है, ठीक है। ये जो एफपीओ है दरअसल इसके जो स्टैंडर्ड्स हैं कि क्या क्या स्टैंडर्ड होने चाहिए मेजर करने के लिए कि हाइजीनिक कंडीशंस थे कि नहीं, वो आता था पहले, वो इनफोर्स था सिंस 1955 एंड वो आता था under the law of fruit product order FPO, ठीक है। लेकिन जो हम ये वाला एफपीओ पढ़ रहे हैं इसको मैंडेटरी बनाया गया था हमारे 2006 के बाद, ठीक है। इसको हम बोलते हैं, यहाँ पे देख लो, फूड प्रोसेस ऑर्डर, ठीक है। और उससे पहले 1955 से हमारे पास फ्रूट प्रोडक्ट्स ऑर्डर था, जिस मार्क, जो मार्क आपको बताता था कि हाँ ये जो खाना है ये हाइजीनिक कंडीशन में तैयार हुआ है, लेकिन मैंडेटरी ये नहीं था। ये मैंडेटरी कब बन गया, that means ये रखना जरूरी कब बन गया, ये बना आपका 2006 के बाद, ठीक है। तो एफपीओ जो है mark is a certification mark mandatory on all processed fruit products sold in India, such as आपका packaged fruit beverages, fruit jams, crushes, squashes, pickles, dehydrated fruit products and fruit extracts. Following the, ये क्या फॉलो करता है, Food Safety and Standards Act 2006, जिसके अंडर आपका एफएसएसएआई भी इस्टेब्लिश हुआ है। इसका जो मार्क है ये गारंटी करता है कि जो प्रोडक्ट है it was manufactured in a hygienic food safe environment, thus ensuring कि जो प्रोडक्ट है is fit for consumption, ठीक है। जो स्टैंडर्ड्स थे they have been force since 1955 by the law of fruit products order, after which the mark is named. जो मार्क है फूड प्रोसेसिंग ऑर्डर, ये नाम कहाँ से आया है इसका, फ्रूट प्रोडक्ट्स ऑर्डर से, ठीक है। लेकिन ये जो मार्क है ये मैंडेटरी स्टेटस को कब मिला, after the food safety and standards act of 2006। इसके बाद ये मार्क आपके FOOD आइटम पे होना जो सारे यहाँ पे मेंशन्ड है वो मैंडेटरी बन गया। And FPO licence is in fact necessary to start a fruit processing industry in India, ये भी याद रख लेना। The agency that develop standards for this purpose and that which issues a mark is the Ministry of Food Processing Industries of the Government of India. तो ये मार्क इशू कौन करता है आपका? Ministry of Food Processing Order, Ministry of Food Processing Industries, ठीक है, of the Government of India, ये भी याद रख लेना। आगे देखते हैं, ये यहाँ से भी आप देख सकते हो, ये गवर्नमेंट इनकी वेबसाइट से ही मैंने कॉपी किया है। Expansion is food process order under comes under Ministry of Food Processing Industries, effective region is India, effective since 1955, और तब था ये under the law of fruit products order, और इसी फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर पे इसका नाम पड़ा बाद में फूड प्रोसेस ऑर्डर, ठीक है। इसमें कौन सी कैटेगरी की ये आते हैं आइटम्स, दैट इज जो प्रोसेस्ड फ्रूट प्रोडक्ट्स, वो हमने देखे अभी कौन से होते हैं। लीगल स्टेटस क्या है इसका, कि मैंडेटरी है ये मार्क होना आपके इन आइटम्स पे, एंड कब से मैंडेटरी बना था आपके 2006 से। कुछ बेनिफिट्स देख लो फूड Processing के। पहले हो गया, हमने अब इतने सारे अभी तक पढ़ लिए हैं, I am sure अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन आएगा ये इस स्लाइड के देखने के बिना भी यू कैन टैकल कि हार्मफुल बैक्टीरिया की ग्रोथ उनको रिड्यूस कर देता है, जिससे डिजीज हो सकती हैं, फूड को स्पॉइल नहीं करता, उसकी शेल्फ लाइफ को इंक्रीज करता है, रिड्यूस करता है हेल्थ की इनइक्वालिटीज़ को एंड मेजर हेल्थ कंसर्न को। लेकिन इसके ड्रॉबैक्स भी होते हैं। Processing में क्या होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं फूड में, फूड आइटम में, वो आपके डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है। आर्टिफिशियल इंग्रेडिएंट्स इसके अंडर जाते हैं। लार्ज नंबर ऑफ रिसोर्सेज जो है they are spent in making the food pleasant to brain, that leads to over consumption, क्योंकि जो प्रोसेस्ड फूड होता है वो यही दिमाग में रखे गया बनाया होता है कि उसका टेस्ट एंड फ्लेवर आपको पसंद आए, एंड उसमें ऐसे एडिटिव्स ऐड किए होते हैं कि आपको एडिक्शन हो जाती है उन चीज़ों की, एंड उससे आप ओवर ईटिंग जो है वो कर सकते हो, वेट गेन वगैरह भी उससे होता है। प्रोसेस्ड फूड जो है they are the biggest source of added sugar, जो काफ़ी अनहेल्दी है हमारे लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ये सारी चीज़ें ख़त्म होती हैं यहाँ पे, ये आपका टॉपिक। इसके बाद जो हमारा और कुछ डिपार्टमेंट्स हैं थोड़े, वो हाइजीन कंट्रोल, क्वालिटी कंट्रोल वगैरह के, तो वो हम फूड हाइजीन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, वो यहाँ पे कवर नहीं करेंगे, ठीक है। तो this completes your fourth chapter. Now we are left with only two chapters. एक तो आपका केमिकल एनालिसिस है एंड uh, आपका फूड हाइजीन वाला चैप्टर है, ठीक है। उसके साथ ही आपका स्पेशलाइजेशन खत्म हो जाता है। तो कंग्रेचुलेशन, आपका टॉपिक खत्म होने वाला है। एंड आपको जो स्कीम्स है बचता है अब यूनिट सिक्स, वो भी मैं एक दो दिन तक आपके टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगी। So till the time I upload new video, bye bye, take care, have a great day.